हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। साथियों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कटहल के बारे में। जी हां दोस्तों, मेरे हाथ में जो आप ये देख पा रहे हैं, ये पका हुआ कटहल है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं पके कटहल के आयुर्वेदिक गुणों और लाभ के बारे में कि किस तरह से हम पका कटहल से बहुत सारे आयुर्वेदिक लाभ ले सकते हैं। कटहल को भारत का सबसे बड़ा फल के में जाना जाता है। भारत का सबसे बड़ा फल की अगर आप सर्च करेंगे तो कटहल का ही नाम आता है और कटहल को अंग्रेजी भाषा में जैकफ्रूट के नाम से जाना जाता है। पके कटहल के बहुत सारे आयुर्वेदिक लाभ होते हैं। बस सावधानी इतना रहता है कि जब भी आप पके कटहल खाते हैं तो आपको उसके बाद में पान का सेवन नहीं करना होता है, क्योंकि पान का सेवन करना विष के बराबर माना जाता है। कटहल खाने के बाद में पान का सेवन नहीं करना होता है। कटहल को लोग कई तरह की रेसिपी बनाकर उपयोग करते हैं, कई लोग इसका अचार बनाकर भी सेवन करते हैं। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको कच्चा कटहल नहीं, आज हम आपको पक्का कटहल के बारे में बताने जा रहे हैं। पके हुए कटहल में vitamin A, vitamin C, calcium, potassium, phosphorus, iron, sodium जैसे अनेकों पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि पके हुए कटहल में उच्च मात्रा में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर होता है, वीक होता है, या फिर जो लोग बार बार बीमार पड़ते हैं, उन्हें पके हुए कटहल का सेवन ज़रूर करना चाहिए। अगर आप दुबले पतले हैं और आपका वज़न तेज़ी से बढ़ाना चाहते हैं, आप तेज़ी से ग्रोथ करना चाहते हैं, तो आपको पके हुए कटहल का सेवन अवश्य करना चाहिए। पके कटहल का सेवन करने से हमारे दिल को बहुत ही फ़ायदा पहुंचता है। इसमें क्योंकि बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में पोटेशियम की मात्रा पाई जाती है, जो कि हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने में हमारी मदद करता है। अगर आपके घर में किसी को हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो ज़रूर आपको उनको सेवन कराना चाहिए, क्योंकि पके हुए कटहल का सेवन करने से हाई बीपी के मरीज़ को बहुत ही लाभ प्राप्त होता है। पके हुए कटहल में दो तरह के फाइबर मौजूद होते हैं, एक घुलनशील फाइबर और दूसरा अघुलनशील फाइबर। इसलिए इसे अपने रोज़ के भोजन में हमें शामिल करना ही चाहिए, क्योंकि इसका जो घुलनशील फाइबर होता है वह हमारे शरीर में ऊर्जा प्रदान करने का काम करता है और हमारे भोजन को जल्दी से पचाने का काम करता है। और जो अघुलनशील फाइबर होते हैं, पके कटहल में जो अघुलनशील फाइबर होते हैं, वे हमारे मल को जोड़ने का काम करते हैं, जिससे हमें मल त्याग करने में बड़ी ही आसानी होती है।
इसलिए जिनकी पाचन क्रिया कमज़ोर होती है तो उनकी पाचन क्रिया को यह तेज करने में भी मदद करता है। पके हुए कटहल में विटामिन ए और बीटा कैरोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारी आंखों की रोशनी बढ़ाने में मदद करता है और मोतियाबिंद जैसी समस्याएं जिनको हैं उनकी बीमारी को कम करने में मदद करता है। अगर आपकी हड्डियां कमज़ोर हैं तो आपको पके हुए कटहल का सेवन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें पोटेशियम और कैल्शियम की बहुत ही अच्छी मात्रा पाई जाती है, जो कि हड्डियों और जॉइंट्स के प्रॉब्लम में हमारी मदद करता है, ठीक करने में उसे मदद करता है। इसे खा करके गठिया और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याओं को नियंत्रित किया जा सकता है। साथ ही ये कमज़ोर हड्डी वाले बच्चों के लिए भी फायदेमंद साबित होता है। इसलिए आपके घर में जो भी छोटे बच्चे हैं ज़रूर कटहल का सेवन उनको कराना ही कराना चाहिए। इस तरह से पका हुआ कटहल हर एक व्यक्ति के लिए फ़ायदेमंद साबित होता है, लेकिन जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, शुगर की समस्या है, उनको पका हुआ कटहल का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि इसमें काफ़ी मात्रा में शुगर मौजूद होता है, जो शुगर के मरीज़ के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। साथ ही डायबिटीज़ को असंतुलित कर सकता है। पके हुए कटहल के तो लाभ हैं ही, साथ ही इसके जो बीज होते हैं उसमें भी कई लाभकारी फायदेमंद गुण पाए जाते हैं। आमतौर पर कटहल की सब्जी और इससे बने पकवानों को लोग बेहद पसंद करते हैं और बेशक यह मज़ेदार भी होता है। वहीं इसके बीज भी कम खास नहीं होते हैं, क्योंकि कटहल के बीज भी सेहत से भरपूर होता है। कटहल का बीज डाइटरी फाइबर से भरपूर होता है और इसमें कैलोरी भी पाया जाता है, जिससे हमारी वज़न को कम करने में ये हमारी मदद करता है। कटहल के बीज में मैग्नीशियम तथा मैंगनीज तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे हड्डियों में कैल्शियम अवशोषण करने में हमारी मदद करता है तथा रक्त संचार को संतुलित बनाता है। इसके साथ ही कटहल के बीज में काफ़ी मात्रा में स्टार्च पाया जाता है, जो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। साथ ही यह एक ऊर्जा का बेहतरीन स्रोत है और जो स्वादिष्ट भी होता है। कटहल के बीज एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो हमारी बढ़ती उम्र की गति को धीमा करने में भी सक्षम होता है और हमें तनाव से भी मुक्त करता है।
तो साथियों, आज आपने कटहल के आयुर्वेदिक गुणों के बारे में जाना। इसी तरह दुनिया भर की संपूर्ण जड़ी बूटियों की जानकारी लेते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, धन्यवाद।